हम micro:bit और Neopixels यूज़ करते हुए ये Interactive Poster बनाना सीख रहे हैं। इस वीडियो के part वन में हमने जो हमारी तीन एलईडीज़ थीं इनकी प्रोग्रामिंग को समझा। जब मैं साउंड प्रोड्यूस कर रहा हूँ तो पाँच सेकंड के लिए हमारी नोज़ वाली एलईडी लाइट अप कर रही है, फिर पाँच सेकंड के लिए लंग्स में लगी एलईडीज़ लाइट अप कर रही हैं। इस वीडियो में हम Neopixels की कोडिंग को समझते हैं। micro:bit पर Neopixels की कोडिंग पर मैं दो डिटेल्ड वीडियोस बना चुका हूँ। इन वीडियोस का लिंक मैं यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। इस वीडियो में हम specific to this interactive poster Neopixels की प्रोग्रामिंग को समझते हैं। इस स्ट्रिप में आठ Neopixels लगे हैं। Neopixels individually programmable R G B L E Ds हैं और इस स्ट्रिप का जो पिन आउट है वो है ग्राउंड, डिजिटल इन, वोल्टेज और दूसरी तरफ एक और ग्राउंड। हम दोनों में से कोई भी ग्राउंड पिन यूज़ कर सकते हैं। स्ट्रिप के दूसरी तरफ जो पिन्स हैं वो हैं ग्राउंड, डिजिटल आउट, वोल्टेज और ग्राउंड। तो अगर आप एक और NeoPixel स्ट्रिप ऐड करना चाहो तो आप यहाँ से डिजिटल आउट से उसको कनेक्ट करोगे, पर हम केवल एक स्ट्रिप यूज़ कर रहे हैं तो हम केवल ग्राउंड, वोल्टेज और ये डिजिटल इन, ये तीन पिन्स यूज़ करेंगे। मैं अपनी NeoPixel स्ट्रिप्स को micro:bit से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ग्राउंड की पिन micro:bit के ग्राउंड में, वोल्टेज की पिन मैं अभी micro:bit की वोल्टेज सप्लाई से कनेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त मैं केवल ये आठ एलईडीज़ ही इसमें लगाने वाला हूँ। जो बाकी हमारी एलईडीज़ थी इनको नहीं कनेक्ट कर रहा हूँ, इसलिए it is safe to connect this NeoPixel strip directly to the micro:bit board. तो मैं यहाँ NeoPixel की जो डिजिटल इन पिन है इसको मैं, अ, micro:bit की पिन नंबर ज़ीरो से कनेक्ट कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम समझते हैं मेक कोड पर Neopixels की प्रोग्रामिंग। इस वीडियो के part वन में जो हमने प्रोग्राम लिखा था तीन एलईडीज़ को कंट्रोल करने के लिए, इसको मैं साइड में रख रहा हूँ। हम Neopixels का एक्सटेंशन यूज़ करेंगे, तो आप एक्सटेंशंस में जाके Neopixels के लिए सर्च कर सकते हो और फिर इसको इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आप, आपके पास ये नया एक्सटेंशन होगा Neopixels का, जिसमें आपको NeoPixel से रिलेटेड प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिलेंगे। NeoPixel स्ट्रिप्स यूज़ करने के लिए हमें सबसे पहले स्ट्रिप को इनिशियलाइज़ करना है। इसके लिए हम यहाँ मैं बेसिक में जाके ऑन स्टार्ट का ब्लॉक ला रहा हूँ और फिर Neopixels में जाके मैं कह रहा हूँ कि set a variable called strip to Neopixels which are connected to pin zero, जैसा हमने अभी कनेक्ट किया था। जो Neopixels की डिजिटल इन पिन थी उसको हमने पिन ज़ीरो से कनेक्ट किया था, इसलिए हम यहाँ पिन ज़ीरो सेलेक्ट कर रहे हैं। इस हमारी स्ट्रिप में आठ एलईडीज़ हैं, तो हम कह रहे हैं आठ एलईडीज़ इन आरजीबी मोड।
तो स्ट्रिप को इनिशियलाइज़ करने के बाद हम इसको कोड करते हैं। तो कोडिंग के लिए मैं Neopixels मोर में जाके हम यहाँ से एक कमांड ला रहे हैं कि set the colour at pixel number zero to red. और हम चाहते क्या हैं कि हमारी जो आठ एल ई डीज़ हैं वो one after the other light up करें। तो इसके लिए मैं पहले लूप्स में जाके ये फॉर इंडेक्स की कमांड ला रहा हूँ। और हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि ये जो इंडेक्स नाम का एक और वेरिएबल है, इसकी वैल्यू चेंज होगी फ्रॉम ज़ीरो टू सेवन। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारे पास जो Neopixel स्ट्रिप है उसमें आठ एल ई डीज़ हैं और वो उनकी जो इंडेक्स वैल्यू है वो ज़ीरो से लेके सेवन तक है। तो पहली एलईडी जो है वो ज़ीरो, फिर दूसरी एलईडी वन, तीसरी एलईडी टू एंड सो फोर्थ। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि जब ये लूप आइटरेट होगा तो पहली बार जो हमारी, हमारा जो इंडेक्स नाम का वेरिएबल है उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी और हम पिक्सल ज़ीरो को रेड कर देंगे। फिर नेक्स्ट टाइम इंडेक्स की वैल्यू वन होगी तो हमारा पिक्सल नंबर टू जो था वो रेड हो जाएगा एंड सो फोर्थ। पर जब हम Neopixels में ये कमांड यूज़ करते हैं तो इसके साथ साथ हमारे को ये स्ट्रिप शो की कमांड भी यूज़ करनी पड़ती है, क्योंकि ये जो है ये सिग्नल को एक्चुअली ट्रांसमिट करती है। पर जैसा आप यहाँ सिमुलेशन में देख रहे हो, ये इंस्टेंटली सारी एल ई डीज़ हमारी लाइट अप कर गई हैं। हम ऐसा नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि एक एक करके एल ई डी लाइट अप हो। तो इसके लिए हम, हम यहाँ पर एक पॉज डाल रहे हैं कि पहली एल ई डी को लाइट अप करना और उसके बाद लेट्स से 500 मिली सेकेंड्स रुकना और फिर नेक्स्ट एल ई डी को लाइट अप करना, जो अब आप यहाँ सिमुलेशन में देख सकते हो। पर यहाँ जब नेक्स्ट एलईडी लाइट अप हो रही है तो पहली एलईडी बुझ नहीं रही है, हम चाहते हैं कि वो बुझ जाए। इसके लिए फिर हम वापस Neopixels में जाके ये स्ट्रिप क्लियर की कमांड ला रहे हैं। तो इसकी वजह से आप सिमुलेटर में देख सकते हो कि हमारी जो एल ई डीज़ हैं वो one at a time light up कर रही हैं। अब जो हमने पहले प्रोग्राम लिखा था जिसमें हम अपना साउंड लेवल के हिसाब से ये सारी एल ई डीज़ कंट्रोल कर रहे थे, क्योंकि जब हम अपने Interactive Poster में फूंक मार रहे थे तो एक साउंड प्रोड्यूस हो रही थी और हम चेक कर रहे थे कि उस साउंड का डेसिबल लेवल जब एक थ्रेशोल्ड से ऊपर हो तब हमारे एक्शंस जो हैं वो ट्रिगर हों। तो यहाँ पर मैं अभी यही जो हमारा लूप था इसको मैं ये पूरे प्रोग्राम को इस लूप के अंदर डाल रहा हूँ। तो हम यहाँ प्रोग्राम क्या बना रहे हैं कि forever check if the sound level is greater than hundred then execute these commands. तो यहाँ आप देख सकते हो कि अभी साउंड लेवल 128 है, इसलिए ये जो हमारी एल ई डीज़ हैं ये one after the other light up हो रही हैं। और अगर मैं इसका साउंड लेवल कम कर देता हूँ तब ये एक बार लाइट अप होंगी, फिर ये लाइट अप होना बंद हो जाएंगी, क्योंकि जो साउंड का थ्रेशोल्ड लेवल था वो अब 100 से कम हो गया है। और अगर थ्रेशोल्ड फिर बढ़ेगा तो जो हमारी एलईडीज़ हैं वो लाइट अप होंगी। तो थ्रेशोल्ड बढ़ने का मतलब है कि हमने मान लो उसमें फूंक मारी थी या कोई भी साउंड प्रोड्यूस करी थी। यहाँ पर अभी आप एक चीज़ देख सकते हो कि जब हम ये कमांड लिख रहे हैं तो जो लास्ट एलईडी है वो लाइट लिट अप ही रह रही है। हम चाहते हैं कि ये भी बुझ जाए। तो इसके लिए एक सिंपल तरीका है कि हम इंडेक्स वैल्यू एक से बढ़ा देते हैं। तो अब जब हमारा सिमुलेटर चलेगा तो हमारी जो एलईडी है जब थ्रेशोल्ड कम हो जाएगा तो लास्ट एलईडी भी बुझ जाएगी। तो हम इस कोड को अपने micro:bit में ट्रांसफ़र करके टेस्ट कर सकते हैं। हमारे micro:bit वर्जन टू में जो माइक्रोफोन की एलईडी है वो लाइट अप हो गई है, यानी कि हमारा साउंड सेंसर ऑपरेशनल है। अब अगर मैं कोई साउंड प्रोड्यूस करता हूँ तो जो हमारी Neopixel स्ट्रिप्स हैं वो जैसा हम चाहते थे वैसी लाइट अप हो रही हैं। नेक्स्ट स्टेप पर हम जो हमारा पुराना प्रोग्राम था हम उसको यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि अगर जो डेसिबल लेवल है वो हंड्रेड से ज़्यादा होगा तो पहले जो डिजिटल पिन वन है उसको हाई कर देना, और पिन वन से हमारी जो नोज़ वाली एलईडी है वो कनेक्टेड है। और फिर हम कह रहे हैं कि इसको मान लो टू सेकेंड्स के लिए लाइट अप रखना। फिर हम चाहते हैं कि जो हमारी पिन वन यानी नोज़ की जो एलईडी है वो फिर बुझ जाए। तो इसके लिए मैं यहाँ फिर कह रहा हूँ कि digital write pin one two zero, तो वो एलईडी दो सेकंड के लिए लिट अप रह के वो बुझ जाएगी। फिर हमारा ये जो लूप है जो Neopixels को कंट्रोल कर रहा है ये एग्जीक्यूट होगा, और इसमें कौन Neopixels कितनी देर के लिए लिट अप रहें आप इस पॉज से कंट्रोल कर सकते हो। तो मैं कह रहा हूँ कि हर एलईडी जो है वो 800 मिली सेकेंड्स के लिए लिट अप रहे। और इसके बाद हम क्या चाहते हैं कि जो हमारी पिन नंबर टू है, ये मैं लूप के बाहर डाल रहा हूँ कि जो हमारी पिन नंबर टू है जिससे हमने लंग्स में लगी दो एलईडीज़ जो हैं इनको हम कंट्रोल कर रहे हैं, तो मैं कह रहा हूँ कि इनको हाई कर देना दो सेकंड के लिए। और फिर मैं कह रहा हूँ कि इसको डुप्लीकेट करके कि इनको भी फिर लो कर देना। और ये सब तो तब एग्जीक्यूट होगा अगर जो साउंड का डेसिबल लेवल है वो हंड्रेड से ज़्यादा होगा। पर अगर ये साउंड का लेवल इससे कम होगा तो हम क्या चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि नॉट ओनली हमारी जो दोनों हमारी सारी एलईडीज़ जो हैं वो लाइट अप ना हो, हम ये भी चाहते हैं कि हमारे हमारी Neopixel स्ट्रिप लाइट अप ना हो। तो इसके लिए मैं Neopixels में यहाँ कह रहा हूँ कि स्ट्रिप क्लियर।
तो जो हमारी तीन एलईडीज़ हैं, ये जो एलईडी है ये नोज़ पे लगी हुई है और ये दो एलईडीज़ जो हैं ये हमारे लंग्स में लगी हैं। ये सभी अराउंड 200 ओम्स के रजिस्टर से कनेक्टेड हैं। तो इनको मैंने इनके जो तीनों एलईडीज़ के ग्राउंड वायर्स हैं उनको मैंने इस मिनी ब्रेड बोर्ड की इस स्ट्रिप में डाला है और यहाँ पर ये जंपर केबल ये जो गटर के आसपास लगा रखा है, तो ये सारी जो स्ट्रिप है ये अब ग्राउंड की स्ट्रिप हो गई है। फिर मैंने जो हमारी नोज़ की एलईडी का वायर एक है वो मैंने यहाँ डाला है। इसको हमारे को micro:bit की पिन वन से कनेक्ट करना पड़ेगा और जो हमारी जो लंग्स की दो एलईडीज़ हैं इनकी जो पॉजिटिव वायर है इसको मैंने ब्रेड बोर्ड में यहाँ लगाया है और इसको हमारे को पिन टू से कनेक्ट करना पड़ेगा। क्योंकि अब हम तीनों एलईडी और Neopixels को यूज़ कर रहे हैं तो हम यहाँ पर Neopixels को एक अपनी पावर सप्लाई से लगाना चाहेंगे ताकि हमारे micro:bit जो है वो सेफ़ रहे। तो इसके लिए मैं, मेरे पास ये एक बैटरी पैक है। तो ये नियो पिक्सल स्ट्रिप जो है ये 4.5 वोल्ट्स इसमें हमें देना है। तो यहाँ पर मैंने 6 वोल्ट्स में एक बैटरी हटा के उसको डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया है। तो हमारे पास यहाँ 4.5 वोल्ट्स की ये बैटरी पैक है हमारा। और इस बैटरी पैक का जो हमारे पास पॉजिटिव टर्मिनल है इसको मैं ब्रेड बोर्ड में यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ और जो ग्राउंड या नेगेटिव टर्मिनल है वो ये जो हमारे ब्रेड बोर्ड में हमारी सारा कॉमन ग्राउंड चल रहा है यहाँ से कनेक्ट कर रहा हूँ। और फाइनली मैं जो नियो पिक्सल में हमारे पास वोल्टेज की पिन है जो हमने पहले micro:bit पे लगा रखी थी, इसको मैं अब ये बैटरी पैक का जो पॉजिटिव टर्मिनल है इससे अटैच कर रहा हूँ। तो अब हमारा सर्किट है वो तैयार है। नेक्स्ट हम इस Interactive Poster का लास्ट पार्ट सीखते हैं कि हम इसमें कोई साउंड ऐड कर देते हैं ताकि ये ज़्यादा एंगेजिंग बन जाए। प्रोग्राम में साउंड ऐड करने के कई तरीके हैं। यहाँ मैं म्यूज़िक में जाके स्क्रॉल डाउन करके ये प्ले साउंड का प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ। ये ब्लॉक हमारे को अलाउ करता है कि हम अपने साउंड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो क्रिएट कर पाएँ by changing the frequency, by changing the start volume, end volume और and adding effects and interpolation. और वेव फॉर्म भी हम यहाँ पर जो है इसको चेंज कर सकते हैं। तो हम बेसिकली कोई साउंड वेव प्रोड्यूस करना चाहते हैं जो कि ऐसा लगे कि सांस जो है वो नाक से लंग्स में गई, तो मैं कोई सिंपल सा यहाँ साउंड इफ़ेक्ट डाल रहा हूँ और इसको हम यहाँ ट्राई करके देख सकते हैं। हम इसकी ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं, तो let's say around हमारे को प्रॉब्ली सिक्स थाउजेंड मिली सेकेंड्स या सिक्स सेकेंड्स की ये साउंड चाहिए।
मैं ये programming block if conditional statement के एकदम नीचे ऐड कर रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ rather than until done in the background. जब ये लूप एग्जीक्यूट होना शुरू होगा तो ये साउंड बजनी शुरू हो जाएगी, पर जो प्रोग्राम है वो नेक्स्ट कमांड्स को भी एग्जीक्यूट करने लगेगा। अगर अनटिल डन मैं कहूँगा तो पहले पूरी साउंड बजेगी, फिर बाकी चीज़ें एग्जीक्यूट होंगी जो हम नहीं चाहते हैं। और हम इसको अपने micro:bit में ट्रांसफ़र करके टेस्ट कर सकते हैं। तो इसकी टाइमिंग जो है हम उसको यहाँ ठीक कर सकते हैं। हम यहाँ इसको मे बी कह देते हैं वन सेकेंड के लिए ये जले, ये may be just three fifty milli seconds के लिए जलें और ये टू सेकेंड्स ठीक है। तो ये नया प्रोग्राम मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। आई होप आपको ये Interactive Poster का वीडियो पसंद आया और अपनी नेक्स्ट स्कूल एग्जीबिशन के लिए आप ऐसा कुछ बनाना ट्राई करोगे।